हेलो एब्रीवन कैसे हैं आप सब इन्वेस्टिंग विद हर्दीप में मैं आपका फिर से सुवागत करता हूँ एक नई वीडियो और एक नए अपडेट के साथ में बात करूंगा इस वीडियो के अंदर मैं कृतिका वायर्ष की और जिस कंपनी ने रिसेंटली बोनस और अब एक थोड़ी सी गिरावट के चांसी जो हैं स्टॉक में लगातार बनते जा रहें क्योंकि इस स्टॉक को जो लिस्ट हुए है टाइम हुआ है काफी कम हुआ और इस बीच में स्प्लिट दे देना बहुत बड़ी बात होती एक छोटी कंपनी के लिए एक पैनी शियर कं पवजूद भी ये स्टॉक अभी तक सस्टेन करता हुआ हमें नजर आ रहा तो ऐसे बे क्या क्रितिका वायर्स के अंदर इन्वेस्मेंट करना चाहिए या फिर अभी थोड़ा सा और वेट करना चाहिए लॉग टरम के लिए कैसा स्टॉक है डिसकस करेंगे इस वीडियो मे और अगर आपने चैनल पे पहली बार विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को प्रेस करके औल पे जरूर सेलेट कर लीजिए ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड हो आप लोगों तक तुरमत नॉटिविगेशन पहुँच जाए तो क्रितिका वायर्स के अंदर आज ओल्मोस 6% के आसपास का उचाल देखने को मिला है जहां कल क्लोजिंग 13.50 पैसे पे थी और आज की क्लोजिंग 14.30 पैसे पे देखने को मिली है 80 पैसे की बड़त के साथ में और अगर आप इसका 5 दिन का चार्ट देखेंगे तो सिरुफ 2% के आसपास तक के ह बीच में थोड़ी सी गिरावट देखने को मिली है लेकिन उसके बाद से थोड़ा सा एक अपसाइड मुमेंट दोबारा से हमें क्रितिका वायर्स में देखने को मिल जाता है अगर आप इसका एक महिने का चार्ट देखेंगे तो अल्मोस्ट 12% के आसपास तक की करेक्शन जो है क्रितिका वायर्स में देखने को मिल जाती है अवे पूरी इस तरह से गिरावट देखें तो ओल्मोस्ट देखने की क्रेक्शन गिली है जो है इस stock में हमें देखने को मिली है फिर भी बीते एक साल में जो returns देखने को मिल जाते हैं वो फिर भी 23% के आसपास के बरकरार है इस टाइम भी जबकि उपरी इस तरसे ये stock 67% तक correct हो भी चुका है maximum returns जो है 1.85% के ही देखने को मिल जाते क्योंकि almost 6 मई को जो है company लिस्ट हुई थी और उसके बावजूद जो है stock ने एक positive momentum दिखाया और returns अच्छे बना के दिए short term जिनका रजरिया था और उसके बावजूद जो है एक लगातार अच्छा खासा positive momentum आया था और उस बीच में almost 100% के returns kritika virus ने investors को बना के दिए लेकिन उसके बाद जो है same as it is जितनी तेजी दिखाई थी उसके बावजूद जैसे ही split around हुआ split record date हुई उसके बाद as it is जो है उतनी ही गिरावड जो है वो दोबारा से हमें kritika virus में देखने को मिले और इसका जो relative strength index है वो आज की तेजी के बाद जो है almost 29.43% के आसपास जाता वाने जराया जहां एक underdeveloped condition में इस time kritika virus का relative strength index है जबकि moving average जो है 14.26 है और stock का current price almost 14 रुपे 18 पैसे पे है kritika virus देखे incorporated in 2004 और kritika virus limited is engaged in the manufacturing all of type of steel wires and galvanized wire to cater to the needs of the state electricity boards power grid corporation of india limited etc तो कहीने कहीं kritika virus जो wires की manufacturing है जो types of steel wires है उनका कहीने कहीं जो है आपका जो इंडियन गवर्मेंट में जो power grid corporation of india है और state electricity boards है उनमें requirement रहते हैं तो कहीने कहीं positive जो आप कहा सकतना है की long term में लेकिन short term में returns मिलना मुश्किल long term में भी कम quantity के साथ ही आप इसको hold करके continue कर सकते हैं अगर आप bank nifty nifty में trading करते हैं या फिर trading को सीखना चाहते हैं तो वीडियो के description box में आप लोगों को मेरे free telegram group का link मिल जाएगा जहाँ पे हर रोज bank nifty nifty की 1-2 democall provide करता हो जिनकी accuracy almost 90% से उपर रहते हैं तो आप उनको profit booking या फिर paper trading के लिए भी use कर सकते हैं चैनल का link वीडियो के description box में मिल जाएगा market cap जो है kritika virus के 128 क्रोड का है और इसका current price 14.40 पैसे के आसपास book value जो है 8 रुपे के आसपास के dividend 0.69% return on equity and return on capital 8.95% and return on equity 6.02% के आसपास है जबकि face value stock की 2 रुपे के आसपास की यानि की 1 is to 1 का split जो है near future में भी दोबारा से देखने को मिल सकता है प्रोज की बात करें तो adapter date जो है वो improve होते वे देखने को मिले और working capital requirement जो थी वो भी थोड़ी से reduce होते वे देखने को मिले और इसका return on equity जो है 3.03% देखने को मिल जाता है last 3 years का जबकि quarterly results देखे तो sales जो रही है 2022 के अंदर quarter 2 के अंदर वो 61 करोड की रही जिसमें से operating profit 95 लैक का रहा और अगर year on year basis बे profit and loss की बात करूँ तो operating profit जो है अब की बार जो है almost 10 करोड के आसपास का हमें kritika वायर्स का देखने को मिला है balance sheet की बात करें तो reserve company के पास 53 करोड है और borrowing की करजा company के उपर 39 करोड का तो long term carry forward क्या जा सकता है लेकिन short term में return मिलना थोड़ा सा मुश्किल हमें kritika वायर्स में देखने को मिल सकता है